हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल सुबह इस चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, तो रिमाइंडर सेट करके रख लेना, कल का वीडियो गलती से भी मिस नहीं करना है। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सर दोस्तों अब हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले, यस, आज के दिन एक ऐसी कंपनी है जिसके लिए बहुत ही आज का दिन मतलब बहुत ही शानदार रहा है। कंपनी के लिए भी अच्छा रहा है एंड उस शेयर के लिए भी अच्छा है एंड उनके शेयर होल्डर के लिए भी आज का दिन बहुत ही हम लोग को अच्छा खासा देखने को यहाँ पे मिला है। सो वो कौन सी कंपनी है, एग्जैक्टली न्यूज़ क्या है, एंड अगर आप as a long term investment उस कंपनी में करना चाहते हो तो क्या उसमें रिस्क हो सकता है, क्या उसमें रिवॉर्ड हो सकता है, ये सारी बातें आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में सीखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो चलिए एक एक चीज़ों को यहाँ पे हम लोग ध्यान से देख ले। उस कंपनी के ऊपर डायरेक्टली जंप करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली स्ट्रक्चर यहाँ पे क्या चल रहा है। सो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि सरकार अलग अलग चीज़ों को प्रमोट करती रहती है, उसमें से ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ को सरकार यहाँ पे प्रमोट कर रही है एंड वो है दोस्तों green hydrogen mission. Yes, and इसी को यहाँ पे जो कैबिनेट है उन्होंने क्या किया है, अप्रूवल यहाँ पे दे दिया था नेशनल Green Hydrogen Mission को। एंड इसके चलते बहुत सारी कंपनियाँ जो इससे रिलेटेड जुड़ी हुई है उनको डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पे होने वाला है, क्योंकि सरकार का मेन एम क्या है कि इंडिया को मतलब ग्लोबल लेवल पे लेके जाना है। मतलब Green Hydrogen के बारे में, Green Energy के बारे में अगर सोचना है तो इंडिया उसका हब होना चाहिए, चाहे फिर वो प्रोडक्शन की बात हो, यूटिलाइजेशन की बात हो, या फिर अगर हमें एक्सपोर्ट भी करना है Green Hydrogen तो इसके लिए इंडिया ही सबसे मेन कंट्री होनी चाहिए। ये टारगेट सरकार मिशन लेकर यहाँ पे चल रही है। सो जितना भी कुछ हो सके Green Hydrogen से रिलेटेड सरकार का हमेशा फोकस इन कंपनीज के ऊपर यहाँ पे रहेगा ही रहेगा, मतलब उनका जो भी डिमांड रहेगा उसको फुलफिल करने की कोशिश सरकार यहाँ पे कर सकती है। प्लस उसी के साथ साथ आपको पता ही है कि ये जो प्रोजेक्ट है इसमें कोई एरा गैरा एंट्री नहीं कर सकता, बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए, बहुत ज़्यादा कैपिटल चाहिए, राइट। छोटा मोटा पैसा लेकर आप नहीं आ सकते। इसीलिए आपने देखा होगा कि इस सेक्टर में बड़े बिजनेसमैन ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड इसी के चलते अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बजट में भी आप लोगों ने देखा होगा इस वक्त 2023 का बजट था जहाँ पे हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने भी पैंतीस हज़ार करोड़ energy ट्रांजिशन के लिए अनाउंस किया था। समवेयर अराउंड उसमें 19,700 करोड़ किसके लिए था, Green Hydrogen के लिए। मतलब सरकार बहुत ही ज़्यादा सीरियस है Green Hydrogen को लेके। एंड सिर्फ सरकार ही नहीं, उसी के साथ साथ बड़े बड़े बिजनेस ग्रुप्स भी, जिसमें हम लोगों को रिलायंस इंडस्ट्री भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो दोस्तों रिलायंस की अगर हम लोग बात करें तो energy से रिलेटेड Green Hydrogen को अगर बनाना है तो इससे रिलेटेड काम तो ये कंपनी कर लेगी, राइट, बट वो बनाने के बाद उसका जो इस्तेमाल करने के लिए ये अलग अलग पार्टनरशिप्स भी हम लोग को करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो इससे रिलेटेड जैसे मैंने कहा कि हेवी इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो आप देख सकते हो रिलायंस इंडस्ट्री ने ऑलरेडी अनाउंस यहाँ पे किया है कि उनके जो टारगेट है Green hydrogen प्रोडक्शन से रिलेटेड वो 2025 का वो लेकर यहाँ पे चल रहे हैं। एंड इसके चलते इन्वेस्टमेंट भी आप देख सकते हो उस पर्टिकुलर सेक्टर में 6 लाख करोड़ के आसपास वो यहाँ पे कर रहे हैं, राइट। ये टोटल उन्होंने ये बात यहाँ पे बताई थी। सो इसके लिए जैसे मैंने कहा कि रिलायंस यहाँ पे अकेला नहीं चल सकता, उसको ये सेक्टर से रिलेटेड जितने भी काम करने वाली कंपनीज है उनके साथ वो टाई अप करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, चलो ट्रक की बात कर लेते हैं, राइट। अभी ट्रक क्या कर लेते हैं, अभी Green Hydrogen energy में जाना है मतलब क्या, देखिए जो नॉर्मल पेट्रोल डीजल से क्या हो जाता है, यस धुआं धुआं हो जाता है, कार्बन बाहर निकलता है। सो पर्यावरण के लिए बिल्कुल भी एनवायरनमेंट के लिए अच्छी बात नहीं होती है। एंड अगर हम लोग आज नहीं सुधरे तो भविष्य में इसका खामियाजा पूरे दुनिया को यहाँ पे भुगतना पड़ने वाला है, राइट। तो इसलिए पूरी दुनिया ने इस चीज़ का प्रण लिया है कि जितना भी हो सके कार्बन एमिशन इसको हम लोग क्या करना है, ख़त्म करना है। ईजी नहीं है बट शुरुआत तो करनी पड़ेगी। तो ऐसे जहाँ जहाँ पे हम लोग को इस चीज़ का इस्तेमाल होता है, जहाँ से कार्बन एमिशन होता है, उसको रोकने की कोशिश यहाँ पे चल रही है। सो अगर हम लोग बात करें ट्रांसपोर्टेशन में, अभी ट्रांसपोर्टेशन में भी अलग अलग चीज़ें देखने को मिल जाती है, जैसे कि ट्रक। ट्रक्स में भी अगर हम लोग बात करें पेट्रोल डीजल का इस्तेमाल होता है, उसमें भी हम लोग को धुआं निकलते हुए देखने को मिल जाता है। तो आप देख सकते हो रिलायंस ने यहाँ पे क्या किया, अशोक लेलैंड के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप कर ली। किस चीज़ के चलते, तो आप देख सकते हैं इंडिया का पहला हाइड्रोजन पावर ट्रक, मतलब हाइड्रोजन energy के चलते ये ट्रक हम लोग को दौड़ते हुए देखने को मिलेंगे एंड कोई भी धुआं यहाँ पे निकलेगा नहीं, राइट। लिक्विड फॉर्म में पानी निकलते हुए देखने को मिलेगा एंड उससे मतलब बोलते हैं ना पर्यावरण को कोई हानि नहीं है, राइट। तो ये रिलायंस ने क्या किया, अशोक लेलैंड के साथ ट्रक के चलते पार्टनरशिप यहाँ पे की है। सो ज़रूर अशोक लेलैंड जैसी कंपनी आप अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हैं। नो डाउट मैं डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, बहुत पुराने समय से 2014-2015 से ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में यहाँ पे है, ये भी क्लियर डिस्क्लेमर देना चाहूँगा। अगेन कहना चाहूँगा कि मेरे पोर्टफोलियो में इसलिए आप जाके निवेश करोगे तो ऐसी कोई बात नहीं है दोस्तों, बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स इसमें यहाँ पे मैंने देखे। 2014 की मैंने बात की, ये इसलिए मैं बोलता रहा हूँ क्योंकि 2018 में ये भयंकर क्रैश भी हुआ था, राइट। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। अभी तक जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था उस हिसाब से तो परफॉर्मेंस इसने नहीं दिया है, बट येस भविष्य में ज़रूर दे सकता है। एंड आपको पता है मैं बहुत लंबी अवधि की पारी खेलता हूँ, तो ज़रूर अशोक लेलैंड को मैं अपने रडार के ऊपर रखता हूँ, क्योंकि Green Energy में, हाइड्रोजन में, प्लस उसी के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर में, इलेक्ट्रिक व्हीकल में ये कंपनी अच्छा योगदान दे रही है। तो टाइम तो लगेगा, प्लस डिफेंस में भी ये कंपनी का अच्छा योगदान है। सो कोई प्रॉब्लम नहीं, थोड़ा और डिले यहाँ पे हो सकता है, बट कंपनी अच्छे रिटर्न्स दे सकती है। ये एक चीज़ देखने को यहाँ पे मिली है। अभी तक की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो ये तो सारी पुरानी चीज़ें हो गई, ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये ऑलरेडी हम लोग यहाँ पे कवर कर चुके थे। बट आज के दिन की बात करें, जैसे मैंने शुरुआत में बोला ना कि एक ऐसी कंपनी है जिसने मतलब आज बहुत ज़्यादा खुश हुई है, तो हम लोग अशोक लेलैंड की बात नहीं कर रहे हैं। सो यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है कि हाइड्रोजन से रिलेटेड और कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें व्हीकल में, येस बस भी देखने को मिल जाती है, सब कुछ व्हीकल्स में जितने भी कैटेगरीज आते आते हैं हर एक मॉडल आपको देखने को मिल जाएगा। तो बस में अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, बसेस में अगर हम लोग बात करें तो येस आज के दिन आप चेक कर सकते हो, ये अनाउंसमेंट हम लोग को होते हुए देखने को मिल चुका है। Olectra Greentech in a partnership with Reliance Industry to unveil hydrogen buses. मतलब हाइड्रोजन के ट्रक के लिए रिलायंस ने किसके साथ पार्टनरशिप की है? अशोक लेलैंड के साथ। एंड हाइड्रोजन बस के लिए रिलायंस ने किसके साथ पार्टनरशिप की है? ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक के साथ। एंड यही जैसे ही खबर सामने आ गई आज के दिन आप देख सकते हैं ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक में लगभग लगभग आप बोल सकते हैं बीस परसेंट का अपर सर्किट लग गया। सो ऑब्वियसली आप यहाँ पे देश के नंबर वन यहाँ पे बिजनेस व्यक्ति के साथ यहाँ पे जुड़ रहे हो तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपको तो मतलब ऑर्डर रिपीटेशन वाली जो हम लोग बात बोलते हैं ना, मैं हमेशा आपको एक बात सिखाता हूँ, कौन सी चीज़, ये जो कंपनीज रहते हैं इनके लिए सबसे टफ पार्ट कौन सा होता है। ठीक है, कोई तो एक सरकार आएगी ऑर्डर दे के चली जाएगी, रिपीटेड कस्टमर चाहिए। सो अभी रिलायंस के साथ अगर ये जुड़ जाते हैं तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं यहाँ पे इनको बड़े ऑर्डर्स अभी भविष्य में यहाँ पे मिलने वाले हैं। एंड इसी न्यूज़ के चलते दोस्तों आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक ज़बरदस्त ग्रीन होते हुए देखने को मिला, बीस परसेंट की तेज़ी हम लोग को साफ साफ देखने को यहाँ पे मिली है। अगेन कहना चाहूँगा सिर्फ तेज़ी देख के निवेश नहीं करना होता है, कल अगर जाके वापस अगर गिर गया तो हम फील करेंगे कि ट्रैप हो गए करके। तो इस फील से अगर बाहर आना है तो कुछ पॉइंट्स होते हैं वो भी मैं आपको ज़रूर सिखाऊंगा। बट ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक ने क्या क्या पॉइंट सामने रखे हैं ये पार्टनरशिप के चलते एंड आगे वो क्या एम कर रहे हैं वो भी मैं आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। तो चलिए थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सबसे पहले उन्होंने ये भी बताया था जो ऑटो एक्सपो हम लोगों को अभी जो शो देखने को मिला था दिल्ली में यहाँ पे हुआ था, तो ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक ने उनकी ई बस ही यहाँ पे रखी थी। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें शो करने के लिए तो ये एक चीज़ हम लोग को देखने को मिली है कि ये जो पर्टिकुलर कंपनी है वो इसी में ज़्यादा हम लोग को फोकस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। अभी इस कंपनी की कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एंड टारगेट्स मैं आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। सबसे पहले कंपनी ने कहा है कि ये जो बस हम लोग को देखने को मिलने वाली है हाइड्रोजन की, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, एच बस भी चाहो तो आप ऐसे बोल सकते हैं, हाइड्रोजन वाली, इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ। तो बताया जा चुका है दोस्तों इसकी जो रेंज है 400 किलोमीटर्स तक यहाँ पे रहने वाली, तो बहुत ही शानदार रेंज है। देन दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि ये जो रिफिल करना पड़ता है तो उसके लिए कितना टाइम लगेगा, तो केवल 15 मिनट का टाइम यहाँ पे लगेगा एंड वो भी इनिशियल स्टेज में है। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे टेक्नोलॉजी और इवॉल्व होती चली जाएगी, राइट, और भी मशीनरी इक्विपमेंट्स इवॉल्व होते चले जाएंगे, ये टाइम और भी रिड्यूस होने वाला है। बट 15 मिनट में आप वापस क्या कर सकते हो, जो ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक के जो बसेस रहेंगे उसको आप पूरी तरीके से रिफिल यहाँ पे कर सकते हो। देन अगर हम लोग बात करें इन सब का जो रिजल्ट रहेगा वो तो है ही कि जीरो कार्बन इमिशन, कोई भी इससे गैस यहाँ पे नहीं निकलेगी। जैसे मैंने आपको कहा कि पानी यहाँ पे हम लोग को आते हुए देखने को मिलेगा, जिसके चलते कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है पर्यावरण को। तो ये पॉइंट उन्होंने सामने यहाँ पे रखा है। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, उन्होंने कहा कि एक साल के अंदर अंदर, राइट, अभी ये पार्टनरशिप यहाँ पे हुई है तो एक साल के भीतर भीतर ये पहली हाइड्रोजन बस यहाँ पे इंडिया में लॉन्च यहाँ पे करेंगे, जो इंडिया में दौड़ती हुई देखने को मिलेगी। रिलायंस के साथ उन्होंने इस चीज़ के चलते पार्टनरशिप यहाँ पे की है एंड ये शुरुआत है। अभी रिलायंस उनको मल्टीपल ऑर्डर्स भी यहाँ पे देंगे एंड उन्होंने यही टारगेट अभी फिलहाल रखा है कि हाइड्रोजन बसेस से रिलेटेड हम लोग और भी इसको कमर्शलाइज करने वाले हैं।
मतलब अगर किसी को अगर जो बिजनेस करने वाली कंपनीज होती है अगर उनको बसेस चाहिए हाइड्रोजन से रिलेटेड तो हम प्रोवाइड करेंगे। ई बसेस तो ऑलरेडी इनके हैं, उसमें तो ये चैंपियन है, तो वहाँ पर भी हम लोग को ये देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। अभी तक की अगर हम लोग ऑर्डर की बात करें तो देखा गया तो समवेयर अराउंड तीन हज़ार दो सौ बसेस का ऑर्डर इनके पास, मतलब ऑर्डर बुक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड इन्होंने अपनी फुल कैपेसिटी भी बताई है, जो कि फिलहाल अगर हम लोग बात करें तो पर मंथ कितना ये बसेस बना सकते हैं, वन फिफ्टी, राइट, वन फिफ्टी, डेढ़ सौ बसेस ये बना सकते हैं। ये फिलहाल इनकी कैपेसिटी देखने को मिल रही है। और उन्होंने कहा कि अगर ऐसे ही ऑर्डर्स बढ़ते रहे नो डाउट वो कैपेक्स भी यहाँ पे कर सकते हैं, बट ये डिपेंड करता है कि आने वाले समय में चीज़ें कैसे रहेगी। एंड कंपनी ने ये भी बताया कि अभी जाके इनके बुरे दिन भी थोड़े कम हो रहे हैं, because बीच में क्या होता कि सप्लाई चेन थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ था कि उस चीज़ के चलते, चाइना के चलते। आप सभी लोगों को पता है चाइना जो रॉ मटेरियल रहता है, इक्विपमेंट्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं, वो चाइना से आते हैं। तो अभी China back to normal life आते हुए देखने को मिल रहा है, वापस ट्रैक रीओपन हो रहा है, तो सप्लाई चेन भी नॉर्मल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इन सभी चीज़ों के कॉम्बिनेशन के चलते हम लोग को ओलेक्ट्रा ग्रीनटेक आज के दिन अच्छा खासा परफॉर्मेंस देते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो डेफिनेटली रिलायंस के साथ जुड़ते ही इनको बहुत अच्छा खासा फायदा भविष्य में भी यहाँ पे होने वाला है। एंड इन्होंने आगे आने वाले समय में पाँच साल का टारगेट रखा है पचास हज़ार बसेस का। सो बहुत ही मेगा टारगेट है। आई थिंक ये सरकार को भी टारगेट करने की कोशिश करेंगे कि आप हमारे इधर से ऑब्वियसली अभी सरकार ही इस चीज़ को प्रमोट कर रहा है एंड सरकारी बसेस ही अगर पेट्रोल डीजल के ऊपर चलेंगे तो कैसे चलेगा। तो ऑब्वियसली ये तो कॉमन सेंस वाली बात है कि सरकार के ओर से भी इनको ऑर्डर्स ज़रूर आएंगे, सिर्फ बाजी कौन मारता है ये देखने वाली बात रहेगी, क्योंकि इस फील्ड में ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक तो अच्छा ही है, ईवी बेसिस में है, हाइड्रोजन में है, बट इसका कॉम्पिटिटर भी अशोक लेलैंड ही है। ये भी हम लोग को चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें, कंपनी बुरी नहीं है, बट एक पॉइंट मैंने हमेशा आप लोगों को सिखाया है कि ये जो बिजनेस आपको देखने को मिल रहा है ये ग्रीन एनर्जी के ही बिजनेस में आ जाता है, या फिर ये इलेक्ट्रिक व्हीकल जैसी चीज़ें देखने को मिल जाती है। येस, ये बहुत लंबी अवधि की पारी के खेल है, ये ऐसा नहीं है टी ट्वेंटी वाला खेल नहीं है, बहुत लंबा खेलना यहाँ पे पड़ेगा। एंड इनिशियल स्टेज पे मतलब ऑर्डर्स थोड़े से हम लोग को कम ही देखने को मिलेंगे, राइट, ऐसे बार बार ऑर्डर्स देखने को नहीं मिलेंगे। बट अल्टीमेटली देखा गया तो एक बार ये सेटअप क्रिएट हो गया तो उसके बाद बस ऑर्डर ही ऑर्डर आना है। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए, वरना अगर हम स्टॉक्स की बात करें तो देखिए इस प्रकार के फ्लक्चुएशंस आपको देखने को मिलेंगे। ज़बरदस्त ऑर्डर मिला तो स्टॉक रॉकेट हो गया, उसके बाद सूखा पड़ गया, कोई बड़ी ऑर्डर देखने को नहीं मिले, छोटे मोटे ऑर्डर्स, तो प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे हो जाएगी। देन अगेन आज के दिन ऐसी बड़ी पार्टनरशिप हो गई, स्टॉक भाग गया। तो ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है। मैं ओवरऑल कंक्लूजन में इतना ही कहना चाहूँगा, ये कंपनियां कोई ख़राब नहीं होती है, राइट। हाँ, ये जिस सेक्टर में काम कर रही है ये थोड़ा सा हम लोग कह सकते हैं नए टाइप का सेक्टर है, राइट। आ, आने के लिए थोड़ा सा लोगों को यहाँ पे टाइम लगेगा, बिजनेसेस को भी शिफ्ट होने के लिए टाइम लगेगा एंड खर्चे बहुत ज़्यादा खर्चा है इसमें। तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि अगर आपका नज़रिया लंबा नहीं है तो ऐसे कंपनीज़ में इस सेक्टर में आपने नहीं जाना चाहिए। बट अगर आपका नज़रिया वाकई में लंबा है तो फिर आप इन सेक्टर के बारे में, इन कंपनीज़ के बारे में चाहो तो फिर विचार कर सकते हो। बाकी अगर हम लोग बात करें, कंपनी तो जिस बिजनेस में काम कर रही है 1992 से यहाँ पे काम कर रही है। मार्केट कैप देखा गया तो ओहो।
रिस्की कंपनी है, स्मॉल कैप मतलब सेक्टर भी रिस्की है, मतलब बिल्कुल नया नया है, ऊपर से स्मॉल कैप मतलब फ्लक्चुएशंस तो आपने मतलब डेमो देख ही लिया होगा। आप अगर इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखोगे, सीसॉ सीसॉ टाइप की चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, ज़बरदस्त गिरावटें रहती है इसमें, तो ये हजम करना आना चाहिए, जो कि इनिशियल स्टेज के इन्वेस्टर के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। बाकी अगर देखा गया तो कंपनी के रिजल्ट ठीक रहते हैं, बट येस कंसिस्टेंसी में थोड़ा सा लैक हो जाता है, बिकॉज ऑर्डर्स कंसिस्टेंटली आने चाहिए, फिर प्रॉफिट भी कंसिस्टेंटली हो जाएगा। बट अच्छी बात यह है कि प्रमोटर खुद 50% लेकर बैठे हुए हैं, तो ये एक अच्छा पॉइंट देखने को है। एफ आई एस नौ परसेंट के आसपास, डी एस ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहे, पब्लिक के पास 40% की होल्डिंग है। सो जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे मैंने कवर कर लिए। ये कंपनियां बुरी नहीं है, बट ये सेक्टर इस प्रकार का है। अभी आपने इसके पहले का वीडियो देखा होगा, जेनटेक देखा आज के दिन कैसे भागा, कोई बात नहीं, वो भी वापस थोड़ा टाइम के लिए नीचे आ जाएगा। सो ये जो नए टाइप के सेक्टर्स देखने को मिल जाते हैं, राइट, तो उनको थोड़ा सा टफ पड़ता है इनिशियल स्टेज पे। बट अगर आपका नज़रिया ही बहुत लंबा है, पाँच छः साल दस साल का, तो फिर ये कंपनी आपको अच्छे खासे रिटर्न्स ज़रूर देके जाएंगी। बट वो ईजी नहीं रहेगा, ऐसा हो सकता है कि एक एक दो दो साल कंपनियाँ चले ही ना, बट चलेंगे तब रॉकेट की तरह चलेंगे। इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं कि इंडिया इस सेक्टर में हम लोग को टर्न होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, पर इसमें टाइम लगेगा, ये भी बात उतनी सच है, ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगी, ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।